Hello guys, I hope you all are well. Guys आज हम स्टार्ट करें क्वेश्चन नंबर 53। चैप्टर है हमारा इशू ऑफ share capital और ये क्वेश्चन मैंने लिया है T S Grewal 24-25 एडिशन से। आपको ये क्वेश्चन मिलेगा पेज नंबर 8.127 पर। So let's start issue of share capital question number 53। देखो क्या बोला इस क्वेश्चन में। Ankit limited issued 20,000 equity shares of rupees 10 each at a premium rupees 10 per share. देखो इशू प्राइस क्या है, फेस वैल्यू है 10 रुपीज़ और इशू प्राइस है 10 प्लस 2, 10 रुपीज़ पे प्रीमियम मंगवाया हमने 2 रुपये। नो अब है हमारे पास payable as application rupees 3, 5 on allotment including premium, मतलब प्रीमियम है 3 प्लस 2 का। ठीक है गाइस, फर्स्ट कॉल पे मंगवाया हमने 2 रुपीज़ और सेकंड एंड फाइनल कॉल पे मंगवाए 2 रुपीज़। ठीक है, टोटल हो गया हमारे पास 10 प्लस 2, 3 एंड 3 6, 6 और 2 8, 8 और 2 10। Vijay was allotted 500 shares. Vijay को कितने shares अलॉट किए गए? 500। Pass necessary journal entries relating to the forfeiture of shares in the following cases. हमें कुछ अलग-अलग केसेस दे रखे हैं, हमें उन केसेस में जर्नल एंट्रीज पास करनी है फोरफीचर की, सिर्फ फोरफीचर की है ना। तो देखो सबसे पहले क्या बोला है, Vijay did not pay allotment money and his shares were forfeited immediately. देखो विजय ने अलॉटमेंट मनी नहीं दिया और उसके शेयर्स को फोरफिट कर लिया। तो हमें कैसे समझना है, देखो एप्लीकेशन पे हमने विजय से मंगवाए थे 3 रुपीज, अलॉटमेंट पे हमने मंगवाए थे उससे 3 प्लस 2। ठीक है गाइस, देखो तो ये पैसा हमने मंगवाया और उसने पे भी कर दिया, ये पैसा हमने मंगवाया बट उसने पे नहीं किया, कॉल्ड अप है बट पे नहीं किया। ठीक है, तो देखो अब हम जितना share capital हमने ड्यू किया था, कितना, 3 रुपीज और 3 रुपीज, हमने टोटल share capital ड्यू किया था 6 रुपीज, तो हम share capital को वापस डेबिट कर देंगे। Share capital account debit, 500 share है दोस्तों, 500 इंटू 6 रुपीज, तो कितना हो जाएगा टोटल 3000 रुपीज। ये 3000 रुपीज हम share capital अकाउंट डेबिट कर देंगे। हमने प्रीमियम का पैसा भी मंगवाया गाइस, बट प्रीमियम का पैसा नहीं मिल पाया, तो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट को हम वापस से डेबिट कर देंगे। Security premium reserve account debit कितना, 500 इंटू 2 रुपीज। ठीक है, ये हो गया दोस्तों 1000 रुपीज। ठीक, अब देखो, अब है हमारे पास जो पैसा हमारे पास आ चुका है, हमारे पास कौन सा पैसा आया है, हमारे पास सिर्फ पैसा आया है एप्लीकेशन का, ये पैसा हमारे पास आया है। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्या करेंगे, जो पैसा आ चुका है उसको शेयर फोरफीचर अकाउंट में डाल देंगे, टू शेयर फोरफीचर अकाउंट या फोरफिटेड शेयर्स अकाउंट, कुछ भी लिख सकते हैं आप। ठीक, तो 500 इंटू 3 रुपीज 1500 हो जाएगा क्रेडिट फोरफीचर अकाउंट में।
अलॉटमेंट का पैसा नहीं आया तो पूरा का पूरा अलॉटमेंट अमाउंट वापस से क्रेडिट हो जाएगा to share allotment account credit. पहले हमने डेबिट किया था इशू के समय, तो थ्री प्लस टू पूरा का पूरा शेयर अलॉटमेंट फाइव रुपीज़ से क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि पूरा पैसा नहीं आया थ्री प्लस टू, ये पूरा फाइव रुपीज़ से क्रेडिट होगा, तो five hundred into five rupees. ठीक है गाइस, ये हो गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो देखो अब आप दोनों साइड की टोटल लगाओगे तो आपको मिल जाएगा कि दोनों साइड की टोटल फोर थाउजेंड रुपीज़ हो रही है। इसका मतलब हमारे क्वेश्चन एकदम सही है। ठीक है दोस्तों, डेबिट क्रेडिट बराबर है। सेकंड केस देखते हैं दोस्तों। Vijay did not pay allotment money and first call money and his shares were forfeited after the first call. Vijay के शेयर्स को हमने फर्स्ट कॉल के बाद फोरफिट कर लिया, अलॉटमेंट का पैसा भी नहीं आया, फर्स्ट कॉल का पैसा भी नहीं आया। तो देखो वापस से एक छोटा सा इनपुट यहाँ पे लिख रहा हूँ। एप्लीकेशन पे हमने उससे हमने मंगवाए थे थ्री रुपीज़, अलॉटमेंट पे हमने मंगवाए थे थ्री प्लस टू, ठीक है गाइस, और फर्स्ट कॉल पे हमने मंगवाए थे टू रुपीज़। ठीक है, तो देखो टोटल हमने कैपिटल का कितना पैसा मंगवाया, थ्री रुपीज़ मंगवाया, थ्री और थ्री सिक्स, सिक्स और टू एट रुपीज़, और प्रीमियम का कितना मंगवाया, टू रुपीज़। तो देखो ये पैसा हमने मंगवाया आ गया, ये पैसा हमने मंगवाया नहीं आया, और ये पैसा भी हमने मंगवाया और नहीं आया। तो अल्टीमेटली अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल का पैसा हमारे पास नहीं आया। तो देखो हम क्या करेंगे, share capital को वापस डेबिट कर देंगे, share capital अकाउंट डेबिट, कितने अमाउंट से हमने जितना पैसा मंगाया 500 shares पे एट रुपीज़, फर्स्ट कॉल मिलाकर एट रुपीज़ मंगवाया हमने, ठीक है, उसमें से सिर्फ ये अमाउंट आया और हमारे पास ये वाला अमाउंट और ये वाला अमाउंट, ठीक है, टू रुपीज़, ये अमाउंट और ये अमाउंट नहीं आया। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, share capital डेबिट कर दिया, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व का पैसा भी नहीं आएगा इस, तो सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट को भी डेबिट कर देंगे टू रुपीज़ से, फाइव हंड्रेड इंटू टू, ये हो जाएगा फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड डेबिट, ये हो जाएगा one thousand debit. To equity share, sorry, to share forfeiture account, ठीक है, फोरफीचर अकाउंट में जो पैसा आया to share forfeiture account, to share forfeiture account कितना पैसा आया, तीन रुपए आए, तो पाँच सौ इंटू तीन रुपए, सिर्फ यही पैसा आया, फिफ्टीन हंड्रेड फोरफीचर अकाउंट में चला जाएगा guys. To share allotment, allotment का पाँच रुपये पूरा नहीं आया, एस पी आर मिलाकर थ्री प्लस टू, तो five hundred into five rupees कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हंड्रेड वापस से हो जाएगा। And to share first and final call account, ये पैसा भी नहीं आएगा गाइस, five hundred into two rupees one thousand rupees. तो गाइस आप देखेंगे दोनों साइड अगर मैच हो रही है तो सही है, और अगर मैच नहीं हो रही तो मैंने कुछ गलती करी है। देखो क्या गलती करी है मैंने यहाँ पे, यहाँ पे मैंने टू फाइव जीरो जीरो लिखना था, मैंने फिफ्टीन हंड्रेड लिख दिया। तो अब देखो अब टोटल साइड मैच हो रही है, ठीक है, five hundred into five two two five zero zero हो जाएगा। तो यहाँ पे आके मैच हो गया गाइस, ठीक है, इस तरह से हमें मैच करना है, हमारी इक्वेशन मैच हो रही है यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं गाइस, Case number three, Vijay fail to pay first call and his shares were forfeited immediately. ठीक है, विजय ने सिर्फ फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया। तो देखो वापस से इनपुट डाल लेते हैं, एप्लीकेशन थ्री रुपीज़, अलॉटमेंट थ्री प्लस टू, ठीक है, और फर्स्ट कॉल टू रुपीज़। ठीक है, तो देखो ये पैसा आ चुका है एप्लीकेशन का हमारे पास, ये पैसा भी आ चुका है हमारे पास, और ये जो पैसा है ना दोस्तों, ये वाला पैसा हमें रिसीव नहीं हुआ है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अब देखो एसपीआर का यहाँ पे पैसा आ चुका है, एसपीआर अकाउंट अब डेबिट नहीं होगा फॉरफीचर पे। हमेशा याद रखो जब भी एसपीआर का पैसा आ चुका होता है वो कभी डेबिट नहीं करते हैं। हमेशा याद रखो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में सिर्फ कौन सा पैसा फॉरफिट होता है, share capital का पैसा फॉरफिट होता है। एसपीआर का पैसा अगर आ चुका है तो कभी भी फॉरफिट नहीं होगा, वो एसपीआर अकाउंट में जा चुका है। तो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में हमेशा share capital का पैसा आएगा गाइस, इस चीज़ को ध्यान रखना हमें। ठीक है, तो उसी हिसाब से हम एंट्री करेंगे। देखो से दिस, सबसे पहले हम एंट्री करेंगे share capital अकाउंट डेबिट। जितना कैपिटल हमने ड्यू किया था पूरा का पूरा कैपिटल डेबिट हो जाएगा। देखो हमने कितना कैपिटल डेबिट किया, ड्यू किया था, थ्री प्लस थ्री सिक्स और टू एट रुपीज़, तो यहाँ पे हो जाएगा five hundred into eight rupees, हो गया फोर थाउजेंड। ठीक है गाइस, नाउ एसपीआर का पैसा आ चुका है, उसको डेबिट नहीं करेंगे, सीधा शेयर फॉरफीचर में जाएँगे, टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट। जो कैपिटल का पैसा आया है वही, ठीक है, तो कैपिटल का कौन सा है, थ्री रुपीज़ ये वाला और थ्री रुपीज़ अलॉटमेंट पे, थ्री और थ्री सिक्स रुपीज़, तो five hundred into six rupees, three thousand rupees capital के आ गए, वो हम फॉरफिट कर लिया हमने। ठीक है, ये फॉरफीचर का अमाउंट आ गया। अब देखो फर्स्ट कॉल की बात करते हैं, फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं आया तो to share first call account को वापस क्रेडिट कर देंगे, कितना है five hundred into two rupees, ठीक है, वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये हो गया हमारा ये वाला पार्ट जिसमें फर्स्ट कॉल के बाद हमने उसके शेयर्स को फॉरफिट कर लिया और फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं आया। अब है हमारे पास केस नंबर फोर। देखो guys, when Vijay failed to pay both the calls, Vijay ने दोनों कॉल्स का पैसा नहीं दिया और उसके शेयर्स को फॉरफिट कर लिया। तो देखो वापस से इनपुट डालते हैं, एप्लीकेशन पे कितना मंगवाया, थ्री रुपीज़, अलॉटमेंट पे मंगवाया हमने थ्री प्लस टू, ठीक है गाइस, और फर्स्ट कॉल पे हमने उसे मंगवाया था टू रुपीज़ और सेकंड एंड फाइनल कॉल पे हमने उसे मंगवाया था टू रुपीज़। ठीक है, तो देखो कौन सा पैसा आ चुका है, एप्लीकेशन का पैसा आ गया, ठीक है, अलॉटमेंट का पूरा पैसा आ गया इंक्लूडिंग प्रीमियम, सिर्फ फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल का पैसा नहीं आया, ये दोनों अमाउंट ड्यू है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले एंट्री करते हैं, share capital को पूरा डेबिट कर देते हैं। यहाँ पे हमने पूरा share capital ड्यू कर दिया है, सेकंड कॉल भी ड्यू किया था, तो five hundred into ten rupees पूरा का पूरा share capital अमाउंट डेबिट हो जाएगा। एसपीआर का पैसा आ चुका है, वो डेबिट नहीं होगा।
टू शेयर फोरफीचर। अब फोरफीचर में कितना पैसा जाएगा? जो capital का पैसा रिसीव हो चुका है वो फोरफीचर में जाएगा, जो भी capital अमाउंट रिसीव हुआ है वो फोरफीचर में जाएगा। तो देखो थ्री प्लस थ्री सिक्स रुपीज़, तो five hundred into six rupees ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड। ठीक है guys, to share capital account, sorry to share first call account, ठीक है, फाइव हंड्रेड इंटू टू रुपीज़ ये हो गया वन थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, और to share second call account five hundred into two rupees, ठीक है गाइस, ये हो गया वन थाउजेंड रुपीज़। तो देखो टोटल दोनों साइड मैच हो गई फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड। ठीक है, ये हो गया फोरफीचर। तो गाइस हमने इन सभी सारी की सारी जो अलग-अलग इक्वेशंस थी, अलग-अलग जो हमारी जर्नल एंट्रीज थी, उनमें हम कुछ बहुत कुछ नया सीखा। बेसिक ये है कि शेयर फोरफीचर अकाउंट में क्या जाता है, शेयर फोरफीचर अकाउंट में वही पैसा जाता है share capital का जो रिसीव हो चुका है। ठीक है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व कब डेबिट करते हैं दोस्तों? सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व तब डेबिट करते हैं जब उसका पैसा नहीं रिसीव हुआ, नॉट रिसीव्ड। ठीक है, जब सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव का पैसा, रिजर्व का पैसा रिसीव हो जाता है तो उसे कुछ भी नहीं किया जाता, nothing has to be done. ठीक है, शेयर अलॉटमेंट जब क्रेडिट करते हैं तो शेयर अलॉटमेंट अकाउंट फोरफीचर के समय जब क्रेडिट किया जाता है तो पूरा कौन सा पैसा, जो पैसा, अ, capital का है और जो पैसा प्रीमियम का जो रिसीव नहीं हुआ वो पैसा क्रेडिट होता है। फर्स्ट कॉल को जब क्रेडिट करते हैं तो जब फर्स्ट कॉल का पैसा जो क्रेडिट किया वो कौन सा वाला, जो नॉट रिसीव्ड है। ठीक है गाइस, capital प्लस प्रीमियम का पैसा जो रिसीव नहीं हुआ। ठीक है, नाउ शेयर फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल को भी जब हम शेयर सेकंड कॉल को क्रेडिट करेंगे, सेकंड, शेयर सेकंड कॉल भी जब क्रेडिट होगा वो पैसा क्रेडिट होगा जो नहीं रिसीव हुआ। ये कुछ पाँच, चार पांच बातें जो हमने बेसिक सीखी। ठीक है guys, I hope it is clear, आपको सारा बेसिक समझ में आ गया होगा। If you like my teaching please subscribe my channel and motivate me. Thank you, good bye.